नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। शुरू करते हैं 18 जून दिन शनिवार का पंचांग। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रतिदिन पंचांग की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं 18 जून का पंचांग। दिनांक है 18 जून 2022, दिन है शनिवार, शक संवत 1944, विक्रम संवत दो हज़ार उन्यासी, कलयुग का वर्ष है 5123, माह है आषाढ़, दृक ऋतु है ग्रीष्म, दृक है उत्तरायण। सूर्योदय होगा सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम के सात बजकर इक्कीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा रात के ग्यारह बजकर सत्रह मिनट पर और चंद्रास्त होगा सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह चार बजकर तीन मिनट से चार बजकर तैंतालीस मिनट तक। प्रातः संध्या का समय रहेगा सुबह चार बजकर तेईस मिनट से पाँच बजकर तेईस मिनट तक। गोधूली मुहूर्त का समय रहेगा शाम के सात बजकर सात मिनट से सात बजकर इकतीस मिनट तक। साय संध्या का समय रहेगा शाम के सात बजकर इक्कीस मिनट से आठ बजकर इक्कीस मिनट तक। निशिता मुहूर्त का समय रहेगा रात के बारह बजकर दो मिनट से बारह बजकर बयालीस मिनट तक। पक्ष है कृष्ण, तिथि है पंचमी, जो रात के बारह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद षष्ठी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र है श्रवण, जो सुबह सात बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। योग है वैधृति, जो दोपहर एक बजकर पचास मिनट तक रहेगा। उसके बाद विष्कम्भ योग आरंभ हो जाएगा। प्रथम करण है कौलव, जो दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा और द्वितीय करण तैतिल रात के बारह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। चंद्रमा रहेंगे मकर राशि में शाम के छह बजकर तैंतालीस मिनट तक। उसके बाद चंद्रमा कुंभ राशि में चले जाएंगे। सूर्य रहेंगे मिथुन राशि में, सूर्य नक्षत्र रहेगा मृगशिरा। दिशा शूल है पूर्व दिशा, इसलिए पूर्व दिशा की यात्रा पर जाने से पहले घर से अदरक खाकर निकले। राहु का वास रहेगा पूर्व दिशा में। नक्षत्र शूल नहीं है। शिव का वास रहेगा नंदी पर रात के बारह बजकर उन्नीस मिनट तक। उसके बाद भोजन में रहेगा। शुभ मुहूर्त इस प्रकार रहेंगे। अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर चौवन मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक। अमृतकाल का समय रहेगा रात के आठ बजकर सत्रह मिनट से नौ बजकर छियालीस मिनट तक। विजय योग का समय रहेगा दोपहर दो बजकर बयालीस मिनट से तीन बजकर अड़तीस मिनट तक। साथ ही शुभ योग बन रहा है सर्वार्थ सिद्धि योग, जो सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से सात बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। अशुभ मुहूर्त इस प्रकार रहेंगे। राहुकाल का समय रहेगा सुबह आठ बजकर तिरपन मिनट से दस बजकर अड़तीस मिनट तक। गुलिक काल का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से सात बजकर आठ मिनट तक। यमगंड का समय रहेगा दोपहर दो बजकर सात मिनट से तीन बजकर बावन मिनट तक। साथ ही पंचक लग रहा है शाम के छह बजकर तैंतालीस मिनट से उन्नीस जून की सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट तक। हिंदू पंचांग के अनुसार 18 जून को कोई भी प्रमुख व्रत या त्यौहार नहीं है। तो ये थी जानकारी 18 जून के पंचांग की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।